आज हम करेंगे शब्द, वाक्य, पद, पदबंध, सरल संयुक्त मिश्र वाक्य, कक्षा दसवीं। सबसे पहले देखते हैं सरल वाक्य। स्वतंत्र रूप से प्रयुक्त होने वाला उपवाक्य है जिसमें एक उद्देश्य, एक विधेय, एक समापिका क्रिया होती है। संयुक्त वाक्य, इसमें दो या दो से अधिक उपवाक्य स्वतंत्र रूप से समुच्चय बोधक या योजक द्वारा मिले होते हैं। संयोजक संयुक्त वाक्य और, एवं, व, तथा इनसे जुड़े होते हैं। विभाजक संयुक्त वाक्य या, अथवा, न से विरोधवाची संयुक्त वाक्य किंतु, परंतु, पर, लेकिन इनसे जुड़े होते हैं। परिणामवाची संयुक्त वाक्य इसलिए, सो, अतः ये इनके चिन्ह हैं। मिश्र वाक्य, एक प्रधान उपवाक्य, एक से अधिक आश्रित उपवाक्य। मिश्र वाक्य की पहचान जकी यदि, ज जो, जिसे, जिसका, जिसकी, जिसके, जिन्हें, जिनका, जिनकी, जिनके, जैसे ही, ज्यों, ज्यों ही, जब जब, जहाँ जहाँ आदि। की से की, क्योंकि, ताकि, इनसे आप पहचान सकते हैं मिश्र वाक्य को। यदि, अगर, यद्यपि, तथापि, जबकि, फिर भी, ये जोड़े शब्दों में भी हो सकते हैं। बात बात में बन जाए बात बहुविकल्पीय प्रश्नों के साथ। आइए करते हैं कुछ बहुविकल्पी प्रश्न। पदों के सार्थक योग से किसकी रचना होती है? पद, शब्द, वर्ण, वाक्य, तो इसका सही उत्तर बनता है वाक्य। वाक्य में बात समझाने के लिए क्या होना आवश्यक है? तो इसका सही उत्तर है योग्यता का होना आवश्यक है। उद्देश्य और विधेय किसके अंग हैं? तो उद्देश्य और विधेय वाक्य के अंग हैं। जिसके बारे में बात कही जाती है उसे क्या कहते हैं? उसे उद्देश्य कहते हैं। उद्देश्य इसका सही उत्तर है। कर्ता, क्रिया और कर्म में लिंग, वचन और पुरुष का आपसी संबंध क्या कहलाता है? तो इसका सही उत्तर है अन्विति। किस आधार पर वाक्य के आठ प्रकार माने गए हैं? तो इसका सही उत्तर बनता है अर्थ।
किस आधार पर वाक्यों के तीन प्रकार माने गए हैं? तो इसका सही उत्तर बनता है रचना, यानी कि सरल वाक्य, संयुक्त वाक्य, मिश्र वाक्य। वाक्य की रचना किन के सार्थक योग से होती है? तो इसका सही उत्तर है पदों के। वाक्य की पूर्णता के लिए किन की अपेक्षा होती है? तो इसका सही उत्तर बनता है योग्यता, आकांक्षा, आसक्ति, इन तीनों की। उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाता है उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर है विधेय। वाक्य में किसका विशेष महत्व है? तो इसका सही उत्तर है व्यंजन। जिस वाक्य में दो या दो से अधिक समानाधिकरण वाक्य हों उसे क्या कहते हैं? तो उसका सही उत्तर बनता है संयुक्त। जिस वाक्य में एक प्रधान उपवाक्य और एक या अधिक आश्रित उपवाक्य हों उसे क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर बनता है मिश्र। जिस वाक्य में किसी बात या कार्य के होने या करने की बोध हो वह वाक्य क्या होता है? तो इसका सही उत्तर है विधानवाचक, यानी कि कार्य के होने की निश्चित सूचना। जिस वाक्य में संदेह या संभावना का बोध हो वह वाक्य होता है संदेह बोधक। एक स्वतंत्र उपवाक्य को क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर है सरल वाक्य। सरल वाक्य स्वतंत्र रूप से प्रयुक्त होने वाला उपवाक्य है। इसमें एक उद्देश्य, एक विधेय, एक समापिका क्रिया होती है। उपवाक्य कितने प्रकार के होते हैं? तो इसका सही उत्तर है उपवाक्य तीन प्रकार के होते हैं। जो आश्रित उपवाक्य कर्म अथवा पूरक का काम दे वे क्या कहलाते हैं? तो इसका सही उत्तर है संज्ञा उपवाक्य। जो उपवाक्य मुख्य उपवाक्य में संज्ञा अथवा सर्वनाम पद की विशेषता बताएं उसे क्या कहते हैं? उसे विशेषण उपवाक्य कहते हैं। पदबंध को दूसरे किस नाम से पुकारते हैं? तो इसका सही उत्तर है वाक्यांश। एक ही पद का काम करने वाले कई पदों से बने हुए वाक्यांश को क्या कहते हैं? तो इसका सही उत्तर बनता है पदबंध।
पदबंध के कितने भेद होते हैं? तो इसका सही उत्तर है पांच, यानी कि संज्ञा पदबंध, विशेषण पदबंध, सर्वनाम पदबंध, क्रिया पदबंध, क्रिया विशेषण पदबंध। विशेषण पदबंध का अंतिम शब्द क्या होता है? तो इसका सही उत्तर है विशेषण। एक प्रकार की वाक्य संरचना को दूसरी संरचना में बदलना क्या कहलाता है? रूपांतरण। वाक्य कितने होते हैं? वाक्य तीन होते हैं, सरल, संयुक्त, मिश्र। एक सरल वाक्य में कितने विधेय होते हैं? तो इसका सही उत्तर है एक सरल वाक्य में सिर्फ एक विधेय होता है। जिस वाक्य में किसी बात या कार्य के ना होने का भाव व्यक्त हो उस वाक्य को क्या कहते हैं? उस वाक्य को निषेधवाचक वाक्य कहते हैं। जिस वाक्य में से विस्मय, हर्ष, शोक आदि का बोध हो उसे क्या कहते हैं? उसे विस्मयादि बोधक कहते हैं। रमा पुस्तकें खरीदने के लिए बाजार गई। तो इसका सही उत्तर बनेगा सरल, क्योंकि यहाँ पर एक उद्देश्य, एक विधेय और एक समापिका क्रिया है। कल हम फूलपुर के मेले में जाएंगे। संयुक्त मिश्र सरल प्रश्नवाचक। तो ये एक सरल वाक्य है। बिल्ली झाड़ियों के पीछे छिपकर बैठ गई और कुत्ते के जाने की प्रतीक्षा करने लगी। तो ये संयुक्त वाचक है और योजक द्वारा जुड़ा हुआ है। आज अंदर बैठें और देर तक बातें करें। ये भी संयुक्त वाक्य है और योजक द्वारा मिले हुए हैं। सुबह पहली बस पकड़कर शाम तक लौट आओ। सरल वाक्य। मैंने पीड़ा से कराहते उस व्यक्ति को देखा। सरल वाक्य। उसने प्रार्थना पत्र लिखा जो नौकरी के लिए था। मिश्र वाक्य। ज अक्षर से शुरू होने वाले शब्दों से इसकी पहचान की जाती है। जो दिन रात मेहनत करते हैं उन्हें सोच समझकर खर्च करना चाहिए, जो इसकी पहचान है। चारों ओर जंगल से घिरे उस बहुत बड़े गांव में आदिवासियों के परिवार रहते थे। सरल वाक्य।
मजदूर को खूब मेहनत करने पर भी उसका लाभ नहीं मिलता। फिर ये सरल वाक्य ही है। मैंने एक व्यक्ति को भीख मांगते देखा जो दुबला पतला था। जो पहचान से आपको पता चल गया होगा कि यह फिर एक मिश्र वाक्य है। परिश्रमी लोगों को अधिक समय तक निराश नहीं होना पड़ता। संयुक्त वाक्य। मेरे विचार से आज घूमने चलें। सरल वाक्य। मैंने उस, उसे पढ़ाया और नौकरी दिलवाई। संयुक्त वाक्य और योजक है। वह बाजार गया क्योंकि उसे फल खरीदने थे। मिश्र, क्योंकि का प्रयोग है। तुम उस स्थान पर चले जाओ जहां बस रुकती है। मिश्र वाक्य। शशि नाच गा रही है। सरल वाक्य। संकट आ जाए तो घबराना उचित नहीं। मिश्र वाक्य। बालिकाएं नाच गा रही हैं। सरल वाक्य। भोर हुई और हम लोग लुधियाना पहुंचे। संयुक्त वाक्य और योजक लगा हुआ है। बच्चे आए हैं और खेल रहे हैं। वाक्य की रचना की दृष्टि से है संयुक्त वाक्य और का प्रयोग है। राम घर गया और उसने माँ को देखा। वाक्य रचना की दृष्टि से ये फिर एक संयुक्त वाक्य है और का प्रयोग है। सेठ जानता है कि नौकर ईमानदार है। वाक्य रचना की दृष्टि से है मिश्र वाक्य, क्योंकि यहाँ पर क को छोटी की का प्रयोग किया गया है। जब उसने मुझे देखा तो खिसक गया, तो का प्रयोग है तो ये एक मिश्र वाक्य है। यह जो कामायनी पुस्तक है इसे जयशंकर प्रसाद ने लिखा था। मिश्र वाक्य। आज की मूसलाधार वर्षा से बाढ़ आ गई। यह एक सरल वाक्य है। कंडक्टर ने सीटी बजाई और बस चल पड़ी, और का प्रयोग किया गया है तो ये एक संयुक्त वाक्य है। कमाने वाला खाएगा, सरल वाक्य। जो संतोषी होते हैं वे जंगल में मंगल मनाते हैं। मिश्र वाक्य, जो का प्रयोग है। मैंने उस व्यक्ति को देखा जो दुबला पतला था। फिर यह एक मिश्र वाक्य है, जो का प्रयोग है। कुछ लोग नाम के लिए दान करते हैं। सरल वाक्य। जिन छात्रों ने परिश्रम किया वे उत्तीर्ण हो गए। मिश्र वाक्य। ज वर्ण से शुरू होने वाले शब्दों से इसकी पहचान की जाती है। स्वीकार करने की हिम्मत और सुधार करने की नीयत हो तो इंसान बहुत कुछ सीख सकता है। So I wish that you should shine like a star.